नमस्कार किसान भाइयों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगस्त के महीने में खीरा की खेती कैसे करें और लाखों रुपए कमाएं। तो चलिए खीरा की खेती के लिए कौन-कौन सी जलवायु उपयुक्त है सारी जानकारी आज के वीडियो में बताता हूं और किस तरीके से इसे तैयारी करना है और किस तरीके से मार्केट तक आपका खीरा जाएगा, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो चलिए बता दें इसके लिए उपयुक्त जलवायु कौन-कौन सी है। तो दोस्तों बता दें कि खीरा की खेती को करने के लिए तापमान बीस डिग्री सेल्सियस से चालीस डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। इसे अधिक वर्षा और आर्द्रता वाला मौसम नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा होने पर कीटों की होने की संभावना बढ़ सक जाती है। अगर चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए समय-समय पर आपको कीटों की दवाई देनी ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद भूमि का चयन की बात करें तो इसकी खेती को बलुई, दोमट या दोमट भूमि पर आसानी से किया जा सकता है। ध्यान रहे कि खेती करने के पहले जल के निकास का उचित प्रबंध कर लिया गया हो। भूमि में कार्बन की मात्रा के साथ साथ गर्म जलवायु की ज़रूरत है। और इसके उन्नत किस्में की बात करें अगर हम, तो इसके उन्नत किस्में खीरा के फसल का मुख्य रूप से तीन किस्में में बांटा जा सकता है, जैसे विदेशी किस्में, उन्नत किस्में और संकर किस्में। विदेशी किस्में की बात करें तो इसमें जापानी लॉन्ग ग्रीन के साथ साथ चैन और स्ट्रेट एट की मांग है। अगर बात करें खेत की तैयारी, खीरा की खेती करने से पहले मिट्टी की जुताई पलटने वाले हल से करना बेहतर है। उसके बाद हो या तीन बार से हैरो या कल्टीवेटर से मिट्टी को भुरभुरा बनाना चाहिए। ऐसा करने के बाद पाटा लगा दे ताकि खेत समतल हो जाए। आखिरी बार जुताई करने से पहले बारह से बीस टन गोबर की गली सड़ी खाद का प्रयोग करें। इससे खीरा काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करेगा। और इसकी बुआई की विधि की बात करें तो अब अच्छी तरह से तैयार हो गई। खेत में एक मीटर की दूरी पर मेड़ बनाए हुए साठ से नब्बे सेंटीमीटर की दूरी पर बीज बोने के लिए गड्ढे तैयार कीजिए और प्रत्येक गड्ढे में एक सेंटीमीटर की गहराई पर बुआई के काम प्रारंभ कीजिए। और सिंचाई प्रबंधन की बात करें तो गर्मी के फसल को पाँच दिन पर, जबकि सर्दी के फसल को दस से पंद्रह दिनों पर पानी की ज़रूरत पड़ती है। ध्यान रहे कि तने की वृद्धि के समय या फूल आने के दौरान पानी पर्याप्त मात्रा में मिलता रहे। तो इस तरीके से खीरा की खेती की जाती है। ये सब खीरा की खेती करने के लिए उपयुक्त बातें था जो कि वैज्ञानिक विधि है। इस बातों का आप ध्यान रखकर खीरा की खेती करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। GoalKisan आप वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दें।